वाइक वाइक टो मैं चैनल आजगा हमार टॉपिक है वरक अन टाइम और यह उस पर कोशन एक्स बूलक्स और य ट्रैक्टर टेक एट देज टू प्लो और फिल्ड यह बोल रहा है कि एक्स बूलक्स और य ट्रैक्टर आट दिन में फिल्ड पे काम कर रहे हैं इस हाफ दो नमबर ओ बूलक्स और डबल दा नमबर और ट्रैक्टर ईटक प्लो दॉज यह बोल रहा है कि एक्स बूलक्स और य ट्रैक्टर आट दिन में किसे काम को कर रहे है फिल्ड पे ठीक है और अगर हम बुलक्स की जो कॉंटेटी है उसे हम हाफ कर दें और ट्रैक्टर की कॉंटेटी को हम डबल कर दें तो वही सेम का हम हमारे पास दिन में हो जाता है तो हमसे पूछा हो मैंनी डेज विल टेक एक्स बुलक्स अलों टू प्लॉद फिल्ड यह बो एक्स देज कितनद ले रहे है ठीक है एक्स जो हमारे एक्स से है बुलक्स और हमारे रहा यह थ्यूवl कर देंगे तुवाय को देंगे त्टर यह ले रहा है 5 देज को इसने बोले है कि एक्स अलों कितने करेगा एक्स अलोन कितने दिन में करेंगा कितने डेज में करेंगा ठीक है यह था कोशन मैंने बस इसकी संबरीन यहां देख ली तो गाई सिंपल है कुछ नहीं करने हम सिधा आपको अब पूराने वीडियो से कर सकते आप डिस्क्रिप्शन पर जा सकते हैं आपको एक लिंक मिल जाएगा जिससे आप मेरी बाकी वॉक टाम की वीडियो से से मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे एकदम बेबी स्टैप से मैंने वर्गें टाइम बहुत अच्छे से थियोरी समझा रहे हैं तो चली स्टार्ट करते हैं तो हमें अब इससे यह पता लगा है कि X और Y बुलक्स मिलके 5 एक दिन में काम करती थी ठीक है और जब हम बुलक्स सेफुंद्र में एक दिन में कर रहे हैं 5 फाइव उनिट कर रहे हैं अब तो यह भी लिख लो x by 2 plus 2y एक दिन में कितना कर रहे हैं 8 unit work कर रहे हैं यह work है ठीक है 8 unit work हो रहा है ठीक है अब इसकंदर यह देखो हम इसे solve करके मैं x and y की value निकालने हैं तो यह देखो यह fraction में तो ऐसे करते हैं जो equation है हमारी इस equation को हम 2 से multiply कर देता है ठीक है तो multiply करते है और इसे simplify करके लिखते हैं मैं पहले उपर वाल equation लिख देता हूँ यह 5 इनिट अभी निचा लिखता हूँ तो तो 2 से तो 2 कर जाएगा यह 2 से multiply होके 4 हो जाएगा और 2 से multiply करके 16 हो जाएगा तो चले लिखते है एक्स प्लस 4y is equal to 16 ठीक है अब यहां से solve करते हैं इनकी value देखो यह तो पूरा ही कड़िया ठीक है यह आज जागा माइनस 3y यह जागा माइनस 11 माइनस से माइन साइन गया वाई हो गया हमारा 11 by 3 ठीक है यह वाली जो हमारी y की value है यह आप यह किसी भी equation में पूट कर दीजिए ठीक है जो चल यह हमारी 4 by 3 तो हमें आज से यह पता लगा है कि जो x की value 4 by 3 है मतलब कि जो बुलक्स है वो एक दिन में 4 by 3 unit work करते हैं और total work कितना है हमारे total work है 40 therefore x alone कितने दिन में काम करेगा 40 unit total work करना है ठीक है और एक दिन में कितना करता है 4 by 3 ठीक है इसे solve करेंगे यह तो 10 से चले 30 days तो guys अगर आपको वीडियो पसंद आते है तो please like कीजिए comment करके बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी और अगर आपको कोई doubt है या फिर आपको कोई question है जो work and time से related आपको नहीं आ रहा है तो वो भी आप डिस आप नीचे बताइए comment section में आपको उसका भी solution आपको मिले और प्लीज subscribe कीजिए इस channel को and thank you for watching this video